श्री गुरु ग्रंथ साहब भैरू महला तीन करू दो, एक ओंकार सतगुर प्रसादी। तिन्नी करते इको चलतो उपाया, अनहद बानी शब्दो गुनाया। मनमुखी पुल्ले गुरमुख बुझाया, कारनू करता करता आया। गुर का शब्दों मेरे अंतर ही ध्यानू, आऊं कबू ना छोड़ूं हरि का नाम। यहाँ गुरु जी प्रहलाद भक्त का संदर्भ लेकर के बताते हैं कि परमात्मा हरि सदा अपने भक्तों की रक्षा करता है। परमात्मा हरि ने एक लीला चरित्र की और गुरु के उपदेश रूप में अनाहत नाद सुनाया। तिनी करते इको चलतो पाया, अनहद बानी शब्द सुनाया। गुरु से विमुख जीव इस नाद के प्रति उपेक्षा करते हैं। गुरुमुख जीवों ने इस ज्ञान को जान लिया है, ये तो करता स्वयं करता है, वह समूची वस्तु स्थिति का नियंता है। अनहद बानी शब्द सुनाया, मनमुखी पुल्ले गुरुमुख बुझाया, कारजू करता करदा आया। गुरु का उपदेश मेरे अंतर मन में बस गया, अतः अब मैं हरि नाम को कभी नहीं छोड़ता। गुरु का शब्द मेरे अंतर ध्यानू, हम कबू ना छोड़ूं हरि का नाम। पिता प्रहलाद पढ़न पठाया, ले पाटी पा दे के आया। नाम बिना ना पढ़ूं अचार, मेरी पटिया लिखूं दे गोविंद मुरारे। गुरु का उपदेश मेरे अंतर्मन में बस गया। पिता हिरण्यकश्यप ने प्रहलाद को पढ़ने भेजा। वह पट्टी लेकर के पंडित के पास पढ़ने के लिए आ गया। हरि नाम के बिना अन्य कोई बात नहीं पढ़ूंगा, ऐसा उसने कहा। मेरी पट्टी पर तो केवल परमात्मा हरि का नाम लिख दो, परमात्मा गोविंद का नाम लिख दो, परमात्मा मुरारी का नाम लिख दो। पिता प्रहलादू पढ़न पठाया, ले पाटी पाधे के आया। नाम बिना ना पढ़ूं अचार, मेरी पटिया लिखी देहूं गोविंद मुरारी।
पुत्र प्रहलाद सुत कहया जामाई, पुत्र प्रहलाद सियो कहया माई, पर वृत्ति न पढ़ूं रही समझाई। निर्भव दाता हरि जी मेरे नाली, जे हरि छोड़ूं तां कुड़ी लागे गाली। प्रहलादी सभी चाटड़े बिगाड़े, हमारा क्या ना सुने आपने करज सवारे। सब नगरी में भक्ति दरियाई, दुष्ट सभा का किछु ना वसाई। पिता हिरण्यकश्यप ने प्रहलाद को पढ़ने भेजा। वो पट्टी लेकर के पंडित के पास पढ़ने के लिए आया। हरि नाम के बिना अन्य कोई बात नहीं कहूंगा, ऐसा उसने कह दिया। मेरी पट्टी पर सिर्फ मुरारी का गोविंद का नाम लिख दो। मां ने पुत्र प्रहलाद से कहा, दूसरों की रस्मों में मत पड़ो। उनके परिवार में परमात्मा हरि का नाम लेने की रीति नहीं थी। तो वे बोला, निर्भय सबका जीवन दाता हरि मेरे साथ है, यदि मैं उसका त्याग दूं तो कुल में कलंक लगेगा। निर्भव दाता हरि जी मेरे नाली, जे हरि छोड़ूं तां कुल लागे गाली। प्रहलाद ने सब सहपाठियों को बिगाड़ दिया। अध्यापक ने ये शिकायत उसके पिता से कर दी। वे हमारी बात नहीं मानता, अपने ही रास्ते चलता जाता है। नगर भर में वह भक्ति की चर्चा करता रहा, दुष्टों के समूह का कोई वश नहीं चला। सब नगरी मई भक्ति दरियाई, दुष्ट सभा का किछु न बसाई। संडे मर के कई पुकार, सबे दे तरे चख मारी। भगत जना की पति राखे सोई, कीते न कहिए किया होई। किरत संजोकी देतु राजे, किरत संजोकी दती राज चलाया। अरी न बुझे तिन आप बुलाया, पुत्र प्रहलाद सो वादू रचाया। अंधा न बुझे कालू नेड़े आया। प्रहलाद के अध्यापक शंडे और मरके, शंडे मरके आदि से ने पुकार की, सभी दैत्य अपना बल लगा करके पराजित हो गए।
किंतु परमात्मा हरि तो अपने भक्तों की रक्षा स्वयं करते हैं। परमात्मा के बनाए जीवों के लिए क्या होता है परमात्मा के मुकाबले? ये तो कर्म के फल के अनुसार दैत्य को राज्य प्राप्त हुआ है, किंतु उसने परमात्मा हरि को भुला दिया और प्रजा को अपने में ही रमा लिया। पुत्र प्रहलाद से भी झगड़ा हो गया। अंधा हिरण्यकश्यप नहीं जानता कि इस झगड़े के माध्यम से मृत्यु उनके निकट आ रही है। हरि ना बुझे तिसी आप भुलाया, पुत्र प्रहलाद सो वादू रचाया, अंधा ना बुझे कालू नेड़े आया। प्रहलादो कोठे विच ही राखिया, वारी दिया ताला, निर्भव बालको मूले ना डरी, मेरे अंतरी गुरु गोपाला। ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਸਰੀਕੀ ਕਰੇ ਅਨਹੁੰਦਾ ਨਾ ਉਤਰਾਇਆ, ਜੋ ਤੁਰ ਲਿਖਿਆ ਸੋ ਆਇਆ ਪਹੁਤਾ, ਜਨ ਸੋ ਵਾਦ ਰਚਾਇਆ। ਪਿਤਾ ਪ੍ਰਹਲਾਦ ਸੋ ਗੁਰਜ ਉਠਾਈ, ਕਹਾ ਤੁਮਾਰਾ ਜਗਦੀਸ਼ ਗੁਸਾਈ, ਜਗ ਜੀਵ ਨੂੰ ਦਾਤਾ ਅਤੀ ਸਖਾਈ, ਜਾਂ ਦੇਖਾ ਤਾਂ ਰਿਆ ਸਮਾਈ। प्रहलाद को घर के भीतर रख करके द्वार पर ताला लगा दिया। निर्भीक बालक के भीतर जो परमात्मा विराजता था, हरि विराजता था, अतः वह तद्दे नहीं डरा। परमात्मा हरि का बनाया जीव ही यदि प्रभु हरि का शरीक प्रतिद्वंदी बने और अपना नाम ऊंचा कहलवाए तो अंततः कर्मों का फल मिलेगा, नष्ट हो जाएगा। तभी तो प्रभु के भक्त ने से उसने झगड़ा कर लिया। जो तर लिखा सो आए पहुता, जन सो वादु रचाया। पिता हिरण्यकश्यप ने प्रहलाद को मारने के लिए स्वयं गुर्ज उठा लिया और चीख करके पूछा कि तुम्हारा जगदीश परमात्मा कहाँ है? वह संसार को जीवन देने वाला, अंततः सबका सहायक, तो जिधर देखे सब जगह व्याप्त है। कहाँ तुम्हारा जगदीश गुसाई, जग जीनु दाता अंत सखाई, क्या देखा ता रिया समाई। थंबो उपाड़ी हरि आप दिखाया, अहंकारी दे तुम्हारी पचाया। भक्ता मणि आनंद बजी वधाई, अपने सेवक को दे वड्याई। जमनु मरना मोह उपाया, आमनु जाना करते लिखी पाया। प्रहलाद के कारजी हरि आपू दिखाया, भक्ता का बोलू आगे आया।
तभी स्तंभ फाड़ करके परमात्मा प्रकट हो गए। अहंकारी दैत्य को उसने मार करके समाप्त कर दिया। भक्तों के मन में इससे खुशियों के वाद्य बजने लगे। परमात्मा हरि सदैव अपने सेवक को सम्मान दिलाते हैं। थंब उपाड़ी हरि आप दिखाया, अहंकारी दैत्य मारी पचाया, भगता मनी आनंद वजी वधाई, अपने सेवक को दे वड्याई। जन्म मरण के चक्कर में मोह पैदा हुआ है। कर्ता ने स्वयं आवागमन का आलेख तैयार किया है। प्रहलाद के कारण परमात्मा ने स्वयं को प्रकट किया, भक्तों के वचन की रक्षा की। प्रहलाद के कारजी हरि आप दिखाया, भक्ता का बोलू आगे आया। देवकुली लक्ष्मी को करी जयकारू, माता नरसिंह का रूपू निवारू, लक्ष्मी पई करे न साके जाई, प्रहलाद जनु चरनी लागा आई, सतगुर नाम ध्यानु नाम निदानु दिड़ियाया, राजू मालू झूठ सब पाया, लोभी नर रे लपटाई, हरि के नाम बिनु दरगाह मिली सजाई। जब देवताओं ने लक्ष्मी को प्रणाम करके विनती की कि हे माता, नरसिंह को ये भयानक रूप त्यागने को कहो, तो लक्ष्मी भी डरती थी और नरसिंह के निकट नहीं जाती थी। किंतु जब भक्त प्रहलाद नरसिंह के चरणों चरणों में लिपट गया तो उसने वह भयानक रूप त्याग दिया। देवकुली लक्ष्मी को करी जयकारू, माता नरसिंह का रूप विचारू, रूप निवारू, लखी पाऊ करे न साके जाई, प्रहलादू जनु चरनी लागा आई। सच्चे गुरु ने जिस हरि नाम का भेद समझाया है, उसके लिए राज्य संपत्ति सब मिथ्या माया जाल समान है। लोभी मनुष्य उसी से उलझा रहता है, किंतु हरि नाम भजन के बिना प्रभु के निकट वह दंड का भागी बनता है। लोभी न रहे लपटाई, हरि के नाम बिना दरगाह मिले सजाई। कहे नानक सबको करे कराया, से परवानु जिन्ना हरि सो चित लाया। भक्ता का अंगीकार करदा आया, करते अपना रूप दिखाया। गुरु नानक जी कहते हैं कि परमात्मा हरि ही सब कुछ करता कराता है। उसके दरबार में वही स्वीकार है जो परमात्मा में मन रमाता है।
कहे नानक सबको करी कराया, से परवानो जिन्ना हरि सो चित लाया। कतार सदैव भक्तों के पक्ष में है और आवश्यकता होने पर अपने को प्रकट करता रहता है। भक्ता का अंगीकार करदा आया, करते अपना रूप दिखाया। पैरों में तीन गुर सेवा ते अमृत फल पाया, उवें तृष्ण बुझाई। हरि का नामो हृदय मणि वसिया, मनसा मनी समाई। हरि जी कृपा करूँ मेरे प्यारे, अनदिन हरि गुण दीन जन मांगे, गुर के शब्द उदारे। गुरु की सेवा से नाम रूपी अमृत रूपी अमृत फल प्राप्त हुआ और अहम अहम तृष्णा की कुवृत्तियों का नाश हुआ। गुर सेवा से अमृत फल पाया, औवें तृष्ण बुझाई। हृदय में परमात्मा हरि का नाम बसने से मन की सब तृष्णाएँ समाप्त हो गई। हरि का नाम हृदय मणि वसिया, मनसा मनी समाई। है मेरे प्रीतम प्रभु जी, हे हरि जी, कृपा करो, तुम्हारा ये दीन भक्त रात दिन तुमसे गुणगान का समर्थ माँगता है। गुरु के उपदेश के उद्धार की कामना है, वह पूर्ण करो। हरि जी कृपा करूँ मेरे प्यारे, अन दिनों हरि गुण दीन जन मांगे, गुर के शब्द उदारे। संत जना को जम जो ही न साके, रत्ती अंच दुख न लाई। आपी तरी सगले गुलतारी, जो तेरी सरनाई। संत जनों प्रभु की शरण लेने वाले जीवों को यमदूत को दृष्टि से नहीं देख सकता। रत्ती भर भी उन्हें आँच नहीं आती। जो तुम्हारी शरण में आते हैं वे लोग मोक्ष पाते हैं, साथ ही अपने समूचे कुल की मुक्ति का साधन बनते हैं। आपे तरी सगले गुल तारी, जो तेरी शरण आई। भगतां की पेज रखी तू आपे, ऐ तेरी वड्याई। जन्म जन्म के किल विख दुख काटी, दुविधा रत्ती न राई। हम मूढ़ मुगद किछु बुझे नाई, तो आपे देही बुझाई। जो तुझो पावे सोई करसी, अवरु न करना जाई। तुम्हारा विरद है कि तुम भक्तों की लाज रखते हो, उनके जन्म जन्म के पाप काटते हो। रत्ती भर भी दुविधा उन्हें शेष नहीं रह जाती। हम मूर्ख गवार हैं, कोई सूझ बूझ नहीं है, तुम ही सब ज्ञान के ज्ञाता हो। जो तुम्हें प्रिय है वही होता है, कोई अन्य कुछ नहीं कर सकता।
मुगत किछु बुझी नहीं तू आपे देई बुझाई, जो तुझो पावे सोई करसी अवरु ना करना जाई। जगतु उपाया तुदु तंदे लाया, पुंडी कार कमाई, जन्म पदार्थो जुए हारिया, सबदे सुरत न पाई, मनमुखी मरी तिन किछु न सुझे, दुर्मति ज्ञान अंधारा, पाउजल पारी न पावी कभी, डूबी मुए बिनु गुरु सिर पारा। संसार को बना करके तुमने धंधे कार्य व्यापार में लगा रखा है। वे जीव मंदे कर्म करते हैं, वे जुए में मनुष्य जन्म को हार देते हैं, गुरु के शब्द में मन नहीं लगाते। जगतू उपाया तुदू तंदे लाया, पुंडी कार कमाई, जन्म पदार्थो जुए हारिया, शब्दे सुरत न पाई। मनमुख स्वेच्छाचारी दुर्मति अज्ञान एवं अंधकार में भटकता है, उसे कुछ नहीं सूझता। वह संसार सागर से कभी पार नहीं होते। गुरु की शरण लिए बिना पाप का बोझ लादे वह मझधार में डूब मरते। पावजल पारो पावजल पारी न पावी कभी, डूबी मुए बिन गुरु सिर पारा। साचे शब्दी रत्ते जन साचे, हरि प्रभ आप मिलाए, गुर की बाणी शब्दी पछानी, साची रे लिव लाई। तो आपी निर्मल तेरे जन है निर्मल, गुर के शब्दी विचारे, नानको तिनके सद बलिहारे, राम नामो उर तारे। सच्चे भक्त जिन्हें स्वयं परमात्मा हरि अपने संग मिला लेता है, सच्चे शब्द आकाशवाणी कलाम इलाही या अनाहत नाद में रंग जाते हैं। वे गुरु की वाणी द्वारा शब्द रहस्य को समझते हैं और सत्य स्वरूप में ध्यान लगाए रहते हैं। साचे शब्दी रते जन साचे, हरि प्रणी आप मिलाए, गुर की बानी शब्दी पछानी, साची रहे लिव लाए। हे प्रभु जी, हे हरि जी, तुम निर्मल हो। गुरु की, गुरु का शब्द पहचानने वाले तुम्हारे सेवक भी निर्मल हैं। गुरु नानक जी ऐसे सेवक जन पर जो हरि नाम को मन में धारण करते हैं कुर्बान जाते हैं। तो आप ही निर्मल तेरे जन है निर्मल, गुर के शब्दी विचारे, नानको तिनके सद बलिहारे, राम नामो उरी तारे। भैरू महला पंजवां अष्टपदिया करू दो।
एक ओंकार सतगुर प्रसादी। जिसु नामो हृदय सोई व राजा, जिसु नामो हृदय जिसु पूरे काजा, जिसु नामो हृदय तिनी कोटि तन पाए, नाम बिना जन्म व्यर्था जाए। तिसु सलाई जिसु हरि तनु राशि, जो वडपागी जिसु गुरु मस्तक हाथों। जिसके हृदय में राम नाम विराजता है, वही बड़ा प्रतिष्ठित है। जिसके मन में हरि नाम है, उसके सब कार्य संपन्न होते हैं। हृदय में हरि नाम जपने वाला करोड़ों प्रकार के धन का स्वामी होता है। हरि नाम के बिना मनुष्य जन्म वृथा है। जिसु नामो हृदय तिन कोटि तन पाए, नाम बिना जन्म व्यर्था जाए। जिसके पास हरि नाम रूपी राशि है, वह स्तुत्य है। जिसके माथे सतगुर का हाथ है, जो गुरु द्वारा धारण में लिया गया, शरण में लिया गया है, वही सौभाग्यशाली है। तिसु सलाही जिसु हरि तनु राशि, सो वड़पागी जिसु गुर मस्तकी आथु। जिसु नामु हृदय तिसु कोट कई सेना, जिसु नामु हृदय तिसु सहज सुखेना। जिसु नामु रिये सो शीतलु होया, नाम बिना त्रिगु जीवन मुआ। जिसु नामु हृदय सो जीवन मुक्ता, जिसु नामु हृदय तिसु सब भी झुकता। जिसु नामु हृदय तिनी नवनिधि पाई, नाम बिना प्रमी आवे जाए। जिसके पास हरि नाम रूपी राशि है, वह स्तुत्य है। जिसके माथे सतगुर का हाथ है, जो गुरु द्वारा धारण में लिया गया है, वही सौभाग्यशाली है। हृदय में प्रभु नाम को धारण करने वाले के पास अनेक दुर्गुण सेनाएँ शक्तियाँ हैं। जिसके मन में हरि नाम है, वह सहज सुख को पाता है। हृदय में प्रभु नाम स्थिर करने वाला शांत जीवन जीता है। हरि नाम के बिना जीवन धिक्कार योग्य है। जिसु नामु हृदय तिसु सहज सुखे ना, जिसु नामु हृदय सो शीतल होया, नाम बिना त्रिगु जीवन हुआ। जिसके अंतर में प्रभु हरि का नाम है, वह जीवन मुक्त होता है। हरि नाम को धारण करने वाला समस्त युक्तियों में पारंगत होता है। राम नाम को हृदय में स्थिर करने से नवनिधि प्राप्त होती है। नाम के बिना जीव भ्रम में पड़ा आवागमन भोगता।
जिसु नामो हृदय सो जीवन मुक्ता, जिसु नामो हृदय तिसु सब ही जुगता, जिसु नामो हृदय तिनी नव निधि पाई, नाम बिना प्रमी आवे जावे। हृदय में हरि नाम लेने वाला बेपरवाह होता है, उसे सदा लाभ ही लाभ होता है। हरि नाम को मन में स्थिर करने वाला जीव का परिवार भी सुखी होता है। नाम के बिना जीव गवार और स्वेच्छाचारी होता है। जिसु नामो हृदय सो बेपरवाह, जिनु नामो हृदय तिसु सदी लाहा, जिसु नामो हृदय तिसु वड परवारा, नामक बिना मन मुख गवारा। जिसु नामो हृदय तिसु निचल आसनु, जिसु नामो हृदय तिसु तख्ती निवासनु, जिसु नामो हृदय सो साचा साहू, नामहीन नाई पति बेसाहू। हृदय में परमात्मा हरि का नाम जपने वाले का आसन अडोल होता है, वह सिंहासन आरूढ़ होता है। प्रभु नाम को हृदय में स्थिर करने वाला यथार्थ से धनवान होता है। हरि नाम विहीन जीवों का कोई सम्मान या विश्वास नहीं होता है। जिस नाम हृदय सो साचा साहू, नामहीन नाई पति बेसाहू। जिसके हृदय में नाम है वे सब जगह प्रतिष्ठित होते हैं, वे तो स्वयं कर्ता पुरुष बन जाते हैं, अर्थात वे परमात्मा रूप हो जाते हैं। हृदय में प्रभु नाम को धारण करने वाला सबसे ऊंचा है। नाम विहीन वह अनेक योनियों में भ्रमता है। जिस नामो हृदय सो सब मया जाता, जिस नामो हृदय सो पुरख विदाता, जिस नामी हृदय सो सब ते उच्चा, नाम बिना प्रमी जो नहीं मुच्चा। जिस नामो हृदय तिसु प्रकृति पहारा, जिसु नामी हृदय तिसु मिटिया अंधारा, जिसु नामो हृदय सो पुरख परवानु, नाम बिना फिरी आवन जानू। तिनी नाम पाया जिसो प्यो कृपाल, साध संगति में लखे गोपाल, आवन जान रहे सुख पाया, कहूँ नानक तत्ते तत् मिलाया। जिसके हृदय में राम नाम विराजता है उसका अज्ञान अंधकार दूर होता है और उसे सर्वोच्च में परमात्मा हरि प्रत्यक्ष व्याप्त दिखता है। हृदय में प्रभु नाम, हरि नाम, राम नाम वाला व्यक्ति परमात्मा के दरबार में स्वीकृत होता है, किंतु नामहीन लोग जन्मते मरते रहते हैं।
जिसु नामो रिद्धे तिसु प्रगति पहारा, जिसु नामो रिद्धे तिसु मिटिया अंधारा, जिसु नामो रिद्धे सो पुरखो परवानो, नाम बिना फिरी आवन जानो। जिन पर प्रभु की कृपा हुई वे ही हरि नाम को पहचानते हैं। वे सत्संगति में रह करके परमात्मा को प्रगट देखते हैं। गुरु नानक जी कहते हैं कि उनका आवागमन चुक जाता है, उन्हें सुख मिलता है और वह तत्व अभेद के कारण परमात्मा हरि में ही विलीन हो जाते हैं। तिस नामो पाया जिस पयो कृपाल, साध संगी में लखे गोपाल। आवन जान रहे सुख पाया, कहूँ नानक तते तत्त मिलाया।